फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। सुबह के बज चुके हैं साढ़े दस और सुबह का जो भी रूटीन था वो फॉलो किया हम लोगों ने, बस ब्लॉग नहीं शूट किया। हस्बैंड जा चुके हैं ऑफिस और अभी मैंने नहाया है और यहाँ पे मेरा बेटा भी नहा चुका है, तो हम दोनों लोगों ने नहा लिया है और अभी तक नाश्ता नहीं हुआ था, बस वही ड्रिंक, सुबह सुबह का ड्रिंक जो हम लोग लेते हैं लिए हैं और एक कप कम चीनी वाला चाय पिए हैं। चाय तो मुझे पीना मना है, पर मैं चाय के बिना नहीं रह पाती हूँ, तो थोड़ा सा चीनी कम करके एक दो बार दिन भर में ले लेती हूँ। और अभी मैं अपना नाश्ता ले आई हूँ, तो यहाँ पे हम दोनों लोगों का नाश्ता आ चुका है, मेरा और मेरे बेटे का। तो चलते हैं नाश्ता फिनिश करते हैं, उसके बाद फिर फिर रेस्ट करेंगे, फिर दोपहर का खाना बनाएंगे। और हस्बैंड दोपहर में डेढ़ ढाई बजे तक खाना खाने आते हैं, दोपहर का जो हमारा लंच होता है, तो इसलिए थोड़ा लेट से ही बनाती हूँ। और काम था मैंने सब निपटा दिया, बस नाश्ता करके थोड़ा देर रेस्ट करूँगी, उसके बाद फिर खाना जो भी बनाना होगा उसकी तैयारी करूँगी। तो आप लोग प्लीज़ ब्लॉग पे बने रहिए। आप लोग लाइक नहीं करते हैं वीडियो तो देख लेते हैं, लाइक नहीं करते तो प्लीज़ चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बाकी लोग तो लाइक करके ही जाया करें। तो चलिए आज आप लोग को बताते हैं कि वज़न कम करने के लिए हम लोग कौन-कौन सी कोशिश कर रहे हैं जिससे हमारा वज़न जो है कंट्रोल में रहे। तो ये है देखिए रोस्टेड ड्राई फ्रूट, एकदम मिक्स इसमें रहता है, ढेर सारे ड्राई फ्रूट रहते हैं रोस्ट, और इसे हम कई चीज़ों में यूज कर सकते हैं, जैसे कि कोई भी सेक या फिर सुबह के टाइम गुनगुने पानी से भी ले सकते हैं। और दिन में दो तीन चीज़ों में अगर आप चाहें, आप जो मतलब आपको पसंद हो नाश्ते में, उसमें आप यूज़ कर सकते हैं। साथ में आप अपने नाश्ते में ज़्यादा से ज़्यादा दलिया का सेवन कर सकते हैं। दलिया से वज़न काफ़ी हद तक कम होता है, क्योंकि दलिया जो होता है बहुत ही हेल्दी होता है, हमारा पेट भी भरा भरा सा रहेगा और ज़्यादा इसको चबाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, पेट में बहुत आसानी से पच जाता है, एक्स्ट्रा फैट भी नहीं बढ़ने देता। और मैं दलिया पिछले डेढ़ सालों से अपने नाश्ते में यूज़ करती हूँ। कभी-कभी ये होता है कि मतलब नहीं बनाती हूँ, नहीं तो हफ्ते में तीन से चार दिन दलिया बनाती हूँ। और दलिया से जो मेरा वज़न है वो कंट्रोल हुआ है, नहीं तो पहले और रोज़ पूड़ी पराठा ये सब खा खा के एकदम से वज़न बढ़ता चला जा रहा था। और मैंने अपने नाश्ते के साथ मैंने लिया दूध और चाय पत्ती डाल के चाय, क्योंकि चाय के बिना मैं रह नहीं पाती हूँ। चाय जिनको वज़न कम करना हो वो बहुत ही कम पिए, क्योंकि छोड़ने को तो नहीं कह सकती, चाय जो है वो नहीं छूट सकता है। और सुबह का जो ड्रिंक आप चाहें तो नींबू पानी ले सकते हैं, जीरा पानी ले सकते हैं। हम लोग तो इस समय चिया सीड्स गुनगुने पानी में ले रहे हैं। और अभी थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ है तो नींबू डाल के नहीं ले सकते, नहीं तो गला हमारा ख़राब हो जाता। पर जैसे जैसे थोड़ी सी गर्मी बढ़ेगी हम उसमें हनी और नींबू भी हाँ मिला के यूज़ करेंगे। चिया सीड्स जो है आप लोग दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं। खीर हो गया या फिर साबूदाना खीर हो गया या फिर कोई शरबत, कोई ड्रिंक या फिर गुनगुने पानी के साथ, क्योंकि ये दो तीन बार ले सकते हैं। आ, नहीं तो सुबह के टाइम तो ड्रिंक में ले ही सकते हैं। तो हम लोग इस समय सुबह के टाइम ड्रिंक में लेते हैं, फिर सुबह का नाश्ता कुछ हल्का ही लेते हैं, फिर दोपहर में डेढ़ से दो बजे तक खाना खाते हैं। तो रोटी इस समय ज़्यादा ही चल रहा है और या तो रोटी या तो चावल, दो में से एक ही दिन में लेना पसंद करते हैं। कभी कभी ये होता है कि मतलब रोटी अगर बेटे को खाना होता है तो रोटी भी बना देती हूँ, नहीं तो दिन में दाल चावल सब्ज़ी या फिर सब्ज़ी चावल, शाम को रोटी सब्ज़ी सैलड, मतलब यही सब रहता है खाना। जैसे कि अगर सभी चीज़ बनाऊंगी तो ज़्यादा खाना पड़ता है, थोड़ा थोड़ा ही करके खाने में ज़्यादा हो जाता है, लेकिन अगर कम आइटम बनेंगे तो थोड़ा ही खाना पेट में जाएगा। तो ऐसे भी हम अपना वज़न जो है कंट्रोल कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप ढेर सारे आइटम खाने में बनाएंगे तो खाने का तो मन करेगा ही, मन तो ललचाएगा ही, तो खाने में आ, खा लेंगे पर वज़न जो हमारा नहीं घटेगा, बढ़ता ही चला जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा सा खाने पीने में भी कंट्रोल करना पड़ेगा। ये नहीं है कि आप खाना एकदम छोड़ दो, मैं तो एकदम खाना नहीं छोड़ी हूँ, मुझे जो अच्छा लगता है थोड़ा बहुत खा लेती हूँ, बना लेती हूँ, पर ये है कि थोड़ा थोड़ा करके खाती हूँ और एक साथ कई सारे आइटम नहीं बनाती हूँ। आज दोपहर के खाने में काफ़ी दिन हो गया था हमारे यहाँ आलू का पराठा नहीं बना था, मैं मायके चली गई थी तो कम से कम पंद्रह दिन हो गया कुछ अच्छा मैंने नहीं बनाया, तो सोचा चलो आज आ, बना देती हूँ आलू का पराठा। और साथ में मैं बना रही हूँ सेवई। तो सेवई जो था मेरा रोस्टेड था, पैकेट में आता है भुना हुआ सेवई, तो वही आ, फुल क्रीम दूध था, तो उसी में उबाल खिला के उसके बाद फिर उसी में मैंने सेवई जो है डाल दिया, थोड़ा सा उसमें ड्राई फ्रूट डाल दिया था। ड्राई फ्रूट भी जो है रोस्टेड वाला ही था, तो मतलब मुझे नहीं भुनना पड़ा इन सब चीज़ों को। और साथ में आलू और परवल की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो मेरे हस्बैंड को उबले हुए आलू की सब्ज़ी मसाले वाली काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं उनके लिए उबाल के आलू और परवल की सब्ज़ी मिक्स करके बनाई। साथ में मैं बहुत ही पतला पतला वाला आलू की पूड़ी बनाऊंगी। आलू का पूड़ी मेरे बेटे और हस्बैंड तो उन लोग को पसंद है, पर यह है कि मैं ज़्यादा नहीं बनाती हूँ, बहुत बहुत दिन पे बनाती हूँ, क्योंकि आलू की पूड़ी में बहुत ही ज़्यादा ऑयल लगाना पड़ता है। हल्का ऑयल लगाती हूँ तो इन लोग को अच्छा नहीं लगता, हस्बैंड कहते हैं सूखा सूखा अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसलिए ज़्यादा ज़्यादा दिन पे बनाती हूँ और थोड़ा ऑयल अच्छे से लगा के बना देती हूँ।
रोज़ खाने से नुकसान करेगा, लेकिन कभी-कभी खाने से, से नहीं नुकसान, क्योंकि हम वज़न कम करने के चक्कर में अपने मुंह का जो स्वाद है वो नहीं मार सकते हैं। तो इसीलिए स्वाद भी बना रहे, पसंद भी बनी रहे और वेट लॉस भी हो, तो ऐसी ही कुछ कोशिश करती हूँ मैं। मुझे मेरे हस्बैंड दोनों लोग का टारगेट है कि हम लोग का मतलब वज़न बहुत कंट्रोल है, 7से10kg वज़न कम रहे, क्योंकि जितनी ही पतले रहेंगे उतनी ज़्यादा हेल्दी रहता है शरीर। तो इसीलिए मुझे और हस्बैंड को दोनों को 10 के जी वज़न कम करना, देखते हैं कितने दिन में होगा। वैसे मेरा वज़न तो कम हो गया था, पर इसमें मैं मायके चली जाती हूँ जब भी तो मेरा वज़न जो है बढ़ जाता है। तो देखिए मेरा बहुत ही हेल्दी थाली जो बन के तैयार हो गई, थोड़ा सा पराठा में तेल मतलब ज़्यादा लगा है तो इसे हेल्दी उतना नहीं कह सकते हैं, पर सैलड और सब्ज़ी और हमारा सेवई सब कुछ बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया। दोपहर के खाने में मेरा वही था। फिर हो गया था शाम का टाइम, और शाम के टाइम में मैं अभी सब्ज़ी काट रही हूँ, तो सब्ज़ी और रोटी मुझे बनानी है, साथ में सैलड और दही हम लोग लेंगे। तो फ्रेंड्स मेरा आज का ये था छोटा सा वीडियो वेट लॉस के ऊपर। आप लोग को मेरा आज का ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे ही हमारे वीडियो पर बने रहिए, आप लोग को थोड़ा बहुत वेट लॉस की जानकारी देते रहेंगे, जो हम लोग फॉलो कर रहे हैं वही आपके साथ शेयर करेंगे। तो मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।